नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जो मावा होता है ना उसकी Cookies. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे चाय के साथ खाएं या ऐसे ही बच्चों को भी पसंद आएगी और आपको भी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है ये एक कप मावा। अब यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें हम डालेंगे ये एक कप भरकर मैदा। इसी के साथ आधा कप सूजी डालेंगे, मोटी हो या बारीक वाली जो आपके घर पे अवेलेबल हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच मैंने बेकिंग सोडा डाल दिए, एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर, बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। और एक चौथाई कप मैंने पीसी हुई चीनी डाल दी है, क्योंकि मावा भी हमारा मीठा है। तो देखिए मावा का अच्छे से मैंने इसे मसल कर इस तरह से कर दिया है। तो अब ये पूरा मावा इसके अंदर हम डाल देंगे और मावा डालने के बाद इसे हमें अच्छे से पहले ये मैदे और सूजी के अंदर मिलाना है। तो यहाँ पर इलायची का जो स्वाद है बहुत ही बढ़िया आता है, तो ज़रूर डालिएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मिला लिया है। उसके बाद मैंने ये एक कप दूध ले लिया है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और आटे को गूंदेंगे। तो यहाँ पर जो ये दूध है वो मैंने उबाल कर बाहर रख कर ही ठंडा कर लिया है। फ्रिज वाला नहीं इस्तेमाल कीजिएगा, रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए दूध। तो देखिए इस तरह से मैंने थोड़ा थोड़ा डालकर आटे को गूंद लिया है। तो जो आटा है ना ही ज़्यादा सख्त है ना ही ज़्यादा नरम, इस तरह से ये आटा होना चाहिए। और जो मैंने एक कप दूध लिया था तो उसमें से करीब तीन चम्मच जितना बच चुका है। अब ये जो Cookies है इसे हम फ्राई करने वाले हैं, तो उसके लिए मैंने ये गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है और आंच जो है वो आपको धीमी ही रखनी है। अब इसके अंदर हम तेल डाल देंगे और तेल को हमें गर्म करने रख देना है। तो जो तेल है वो एकदम धुएंदार नहीं होना चाहिए, हल्का गर्म ही चाहिए, इसलिए धीमी आंच पर इसे गर्म कीजिए। अब ये जो हमारा आटा है इसमें से देखिए इस तरह से हम लोई निकाल लेंगे बड़ी सी, और इसे हम दोनों हाथ के बीच में इस तरह से थोड़ा सा दबा लेंगे। उसके बाद मैंने चकले के ऊपर रख दिया ये बटर पेपर और इसी के ऊपर हम दूसरा बटर पेपर भी रखेंगे और अब हम इसे बेलेंगे। तो देखिए इससे क्या होगा, आसानी से ये हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं इस तरह से मैं इसे गोल घुमाती जा रही हूँ और इसे बेलती जा रही हूँ। अब ये जो ऊपर वाला बटर पेपर है इसे हम हटा लेंगे। देखिए इतना मोटा होना चाहिए। उसके बाद जो इसके साइड्स है ना वो उसे हमें निकाल लेना है। तो देख सकते हैं मैंने ये जो चारों किनारे इसे निकाल कर एक स्क्वायर शेप कर लिया है। अब इसमें देखिए इस तरह से हम दो कट्स लगा लेंगे। तो हमारी जो चार Cookies है वो तैयार है। अब यहाँ पर मैंने फोक चम्मच ले लिया, थोड़ी-थोड़ी जगह पर हम इस तरह से प्रिक कर लेंगे, यानी कि होल कर लेंगे। तो देख सकते हैं इस तरह से हो चुकी है। आप चाहे तो कोई भी शेप दे सकते हैं, सर्कल भी दे सकते हैं, जो आपको पसंद हो। अब हमारा जो तेल है वो हल्का ही गर्म है, तो इस तरह से Cookies को डालेंगे और एक से आधी सेकंड तक हाथ नहीं लगाएंगे। और आंच आप देख सकते हैं धीमी है। एक से आधी सेकंड के बाद इसके ऊपर हम इस तरह से थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालते जाएंगे और इसे हम पलट लेंगे। एकदम सुनहरा ऊपर से कलर आ जाए, क्रिस्पी हो जाए, तब तक इसे हम इसी तरह से तलेंगे।
तो धीमी आंच पर इसे तलिएगा ताकि अच्छे से हो जाए। देखिए इस तरह से हो जाए ना तो आंच को हम थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, यानी कि मध्यम आंच पर। धीमी आंच से मध्यम आंच के बीच में आपको इसे तलना है। तो देख सकते हैं कितनी बढ़िया हो चुकी थी। इसी तरह से मैंने ये दूसरी भी डाल दी है बनाकर और इसे भी हम ऐसे ही तलेंगे। थोड़ा सा कलर आना शुरू हो जाए तो आँच को मध्यम कर लें और अच्छे से एकदम क्रिस्पी होने तक इसे तैयार कर ले। तो लीजिए तैयार है एकदम मज़ेदार, टेस्टी, बहुत ही टेस्टी लगती है ये हमारी मावा की Cookies. आप देख सकते हैं, मैं चलिए इसे तोड़ कर दिखा देती हूँ। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट। आप इसे चाय के साथ ले सकते हैं, बच्चों को दीजिए, उनको काफ़ी पसंद आएगी। इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.